शुरू करते हैं आपकी worksheet नंबर 19। तो पहले आप लोग इसे अच्छे से लेबल कर लेंगे, डेट डाल देंगे, क्लास, अपना नाम, अपने टीचर का नाम, सब कुछ आप लोग लिख लेंगे, सब्जेक्ट भी लिख लेंगे, ठीक है। चलिए आगे आज हम लोग पढ़ेंगे क्या, भिन्न यानी भिन्न को घटाना, यानी कि आज हम भिन्न के बारे में पढ़ेंगे। देखिए पिछली बार हमने भिन्नों को जोड़ना सीखा था, आज हम भिन्नों को घटाना सीखेंगे, ठीक है। समान हर वाले भिन्नों को घटाना, पहले हम समान हर वालों को देखेंगे और उसके बाद असमान हर वालों को देखेंगे, ठीक है। अगर आप सिर्फ और सिर्फ आंसर वाली worksheet चाहते हैं तो मैंने पहले ही अपलोड कर दी है, आप वो भी देख सकते हैं। और इसमें मैं आपको एक्सप्लेनेशन के साथ आंसर्स भी बताऊंगी। चलिए तो पढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ आपको एक सर्कल दिया गया जिसके चार टुकड़े किए गए, यहाँ पे भी आपको एक सर्कल दिया गया है उसके भी चार टुकड़े हैं, इसके बाद यहाँ पे भी आपको एक सर्कल दिया गया है उसके चार टुकड़े हैं, ठीक है। अब आप देखें तो यहाँ नीचे सबकी वैल्यू क्या है, सेम है, यानी कि सबके हर जो है वो क्या है, सेम है, ठीक। अब अगर मैंने एक चॉकलेट ली जिसके चार हिस्से करे और तीन आपको दे दिए, एक मैंने रख लिया जैसा कि यहाँ है, ठीक। दूसरी मैंने एक और चॉकलेट ली, उसके भी चार हिस्से करे, दो आपको दे दिए और दो मैंने रख लिए जैसा कि यहाँ दिया गया है, ठीक। तो अब मुझे ये बताना है कि ये दोनों चार चार टुकड़े थे और चार में से मैंने इतने आपको दे दिए, अगर मैं इनको कॉमन मान लूँ कि मैंने एक ही चॉकलेट खरीदी चार टुकड़ों वाली, तो मेरे पास, मैंने आपको उस चॉकलेट में से कितना हिस्सा दिया और कितना हिस्सा मेरे पास बचा, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, आप क्या करेंगे, ऊपर वाले नंबर को माइनस कर लेंगे, ठीक है, और कहेंगे कि मैम अगर आपने इतनी ली है तो आपके पास इतना बचना चाहिए, है ना, क्योंकि अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे तीन टुकड़े बच गए, ठीक। इस तरह से कहने का मतलब यहाँ पे ये है, कहने का अभिप्राय आपसे ये है कि जिसके हर समान होते हैं उसमें हमें क्या करना होता है कि जो अंश होते हैं उनको सिर्फ और सिर्फ घटा देते हैं, ठीक है। अब जैसे यहाँ देखिए आपका हर सेम है, आठ आठ है, आपने हर को सेम ही रखा, लेकिन आपका अंश जो है वो अलग अलग है, यानी कि डिनोमिनेटर आपके अलग है, तो आप उसको घटा देंगे, तो छः में से दो गए, बचे चार, ठीक है। अब उसके बाद क्या होता है, इसको हम कट भी कर सकते हैं, जैसे चार एक कम चार, चार दूनी आठ, तो हमारा आंसर क्या आ गया, एक बटे में दो। आई समझ में बात, तो इसका आंसर हो जाएगा एक बटे में दो, ठीक। आगे चलते हैं। अब देखिए यहाँ पे आपको वही चीज़ दिखाई गई है कि समान हर वाले भिन्न घटकों घटा को घटाना, यानी कि जो समान हर वाले घटक है उनको कैसे घटाते हैं। समान हर वाले भिन्नों को घटाने के लिए अंश को घटाते हैं और उनके अंतर अभिनिष्ट हर के ऊपर ही लिखते हैं। जैसे कि यहाँ आपको दिखाया गया है कि सात सात कॉमन है तो सात कॉमन ही रहेगा, लेकिन ऊपर जो हर अंश है उनको आप घटा देंगे और हर के ऊपर लिख देंगे, ठीक है। तो यहाँ आपको चार उदाहरण दिए गए हैं, चारों आप करके देखेंगे, बहुत आसान है। देखिए सब में नीचे हर सबके सेम है, ठीक है, और अंश को आपने माइनस कर दिया है, तो आप आसानी से कर सकते हैं। इसमें मुझे नहीं लगता कि कुछ एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत है, आप लोग करेंगे, अगर कुछ प्रॉब्लम होगी तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं।
आगे लिखा है असमान हर वालों को घटाना, यानी कि अगर किसी के असमान हर है तो उन भिन्नों को कैसे घटाया जाए, ये आपका अहम तरीन सवाल है, यानी कि ये थोड़ा मुश्किल क्वेश्चन होता है। इसको मैं आपको डिटेल में समझाऊँगी तो थोड़ा सा आप ध्यान से सुनेंगे। चलिए तो शुरू करते हैं इसको अब। अब उदाहरण के तौर पे यहाँ आपको दिया गया कि मैंने एक चॉकलेट ली जिसमें से तीन हिस्से करे, ठीक, और एक चॉकलेट में से चार हिस्से करे। तो अब आपका इक्वेशन बना, देखिए यहाँ जो लिखा है बहुत अच्छी बात है, लेकिन मैं आपको अपने तरीके से समझाऊँगी ताकि आपको समझ में आए, ठीक। तो हम क्वेश्चन यही लेंगे, दो बटे में तीन और एक बटे में चार। तो देखिए दो बटे में तीन माइनस एक बटे में चार, यही है आपका। अब हम क्या करते हैं, बहुत आसान तरीका है, पहले हम इसको लिखते हैं, ठीक, दो बटे में तीन, ठीक, और थोड़ी सी जगह छोड़ के इसको लिखते हैं एक बटे में चार, और जो माइनस का साइन है वो भी लगा देते हैं। अब मैंने आपको पहले बताया था कि इसको हर को बराबर करने के लिए इस वाले हर से दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं और इस वाले हर से दोनों को भाग गुणा करते हैं। मतलब एक बार हम इस हर से इनको और इसको करेंगे और दोबारा भी हम इस हर से इसको और इसको करेंगे, ठीक। तो यहाँ पे हम चार बटे में चार लिख देंगे और यहाँ हम तीन बटे में तीन लिख देंगे, ठीक है। अब जब हम इसको करेंगे चार दूनी आठ और चार तिया बारह, ठीक, माइनस इसको करेंगे तो तीन इक्कम तीन और चार तिया बारह। तो अब आप देख सकते हैं कि हमारा नीचे जो आंसर आया है दोनों का सेम आ गया, यानी हर दोनों में बारह आ गया। तो देखिए यही हमारा आंसर आया, आठ बटे में बारह और तीन बटे में बारह। अब जब हमें आठ बटे में बारह माइनस तीन बटे में बारह, यानी दोनों में हर सेम मिल गया है, तो हम बारह को सेम रह देंगे और ऊपर आठ में से तीन को माइनस कर देंगे, आठ में से तीन जाएँगे, पाँच बटे में बारह हमारा आंसर हो जाएगा, जो कि यहाँ दिया गया है। है ना आसान, कर सकते हैं बिल्कुल। अब इसी तरह से देखिए यह लिखा है असमान हर वाले भिन्न को घटाना। असमान हर वाले भिन्नों को घटाने के लिए पहले हमें उन्हें समान हर वाले विभिन्नों में बदलना होता है, जैसा कि अभी हमने बदला इसको गुणा करके, ठीक है, दोनों का बारह लेके आए, फिर अंशों को घटा देते हैं और जो अंतर आता है वो लिख देते हैं, ठीक। तो देखिए यहाँ आपको इसी तरह के दो और उदाहरण दिए गए हैं, इसको आप अपने आप से करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए पहले क्वेश्चन को पढ़ते हैं अब हम लोग। आपका यहाँ पहला क्वेश्चन दिया गया है, समान हर वाले भिन्न का अंतर ज्ञात कीजिए। अब आपका एक और दो, इसके अंदर दो क्वेश्चन दिए गए हैं जिनका हर सेम है। अब आपको इसके बीच का अंतर ज्ञात करना है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं हम लोग। अब देखिए यहाँ आपके दोनों में कॉमन है, ठीक है, डिनोमिनेटर या जो आपका हर है वो क्या है, एक जैसा है, तो आप हर यहाँ लिख देंगे, कॉमन रहेगा, और ऊपर वाले नंबरों को हम क्या कर लेते हैं, माइनस कर लेते हैं, क्योंकि माइनस करना है, ठीक। तो इस तरह से ये आपका आंसर आ जाएगा। सेम दूसरे वाले में देखिए दोनों का हर या डिनोमिनेटर सेम है, तो हम लोग डिनोमिनेटर या अंश को क्या करेंगे, माइनस कर लेंगे और हर यानी डिनोमिनेटर सेम रहेगा आपका, ठीक। तो जब आप माइनस करेंगे चौदह में से तीन गया, ग्यारह बटे में सात, सत्रह आंसर आ जाएगा आपका। कर सकते हैं ना, बहुत आसान है, आप लोग कर लेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं हम लोग।
अब यहाँ आपका सेकंड क्वेश्चन दिया गया है, असमान हर वाले भिन्नों का अंतर ज्ञात कीजिए। अब यहाँ आपको दो असमान हर वाले दिए गए हैं, अब आपको इसका अंतर ज्ञात करना है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं हम लोग। अब देखिए यहाँ आपका लिखा है छः बटे में ग्यारह माइनस एक बटे में छः, ठीक है। तो अब हमने आपको क्या समझाया था पहले भी कि इसको नीचे को यानी कि आपका जो हर है या डिनोमिनेटर है इसको इक्वल करना होता है, जिसके लिए हम क्या करते हैं, पहले इस वाले डिजिट को लिखते हैं और नीचे वाले से दोनों तरफ मल्टीप्लाई करते हैं। तो देखिए दोनों तरफ सिक्स से मल्टीप्लाई कर दी। देन हम क्या करेंगे उसके बाद, मतलब ये वाले डिजिट लिखेंगे और इधर के नीचे वाले से दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे। ये देखिए ये कर दिया है ना। अब जब आपने सिक्स सिक्स करा तो सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स हो गया और इलेवन सिक्स सिक्सटी सिक्स, ठीक है। इसी तरह से इलेवन वन इलेवन और सिक्स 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 इलेवन सिक्सटी सिक्स, ठीक है। तो अब आप देख सकते हैं यानी दोनों के डिनोमिनेटर या हर जिसे हम कहेंगे वो दोनों के सेम आ गए, यानी सिक्सटी सिक्स आ गए। अब जो आपके अंश बचे यानी कि डिनोमिनेटर्स जो बचे आपके वो आपके ऊपर लिखे। अब आप इनको इजीली माइनस कर सकते हैं, देन आपका आंसर ट्वेंटी फाइव अपॉन सिक्सटी सिक्स आ जाएगा, ठीक। अब चलिए आपका इसी का नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। तो आपका जो नेक्स्ट पॉइंट दिया गया था वो लिखा है सेवन अपॉन में नाइन माइनस टू अपॉन में थ्री। अब आपको इसे सॉल्व करना है, ये आपका क्वेश्चन है, ठीक। तो पहले की तरह हम इस पॉइंट को यहाँ लिख लेंगे और इस थ्री से दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर देंगे, जो कि हमने यहाँ कर दिया। तो देखिए सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन और नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन आ गया, ठीक। अब देखिए अब आप ये वाला नंबर यहाँ लिखेंगे इस तरह से और इस वाले लाइन से दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, जो कि यहाँ हमने कर दिया। अब देखिए टू नाइन ज़ा एटीन और नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन। तो इस तरह से आप देख सकते हैं दोनों के डिनोमिनेटर्स या हर जो है वो कॉमन हो गए, यानी एक जैसे हो गए हैं। तो अब इसको हम सेम मान लेंगे, सत्ताईस का सत्ताईस लिख लेंगे। अब इक्कीस में से अट्ठारह आसानी से जा सकता है और हम इक्कीस में से अट्ठारह को माइनस करेंगे तो हमारा आंसर बचेगा तीन बटे में सत्ताईस। अब हम इसे काट सकते हैं, तीन इक्कम तीन, तीन निम सत्ताईस, तो एक बटे में नौ हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आप इस तरह से लिख लेंगे। चलिए तो आज की worksheet को यही खत्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.